स्टडी विद your master में आपका स्वागत है। परसेंटेज में हमने कल कुछ क्वेश्चन सॉल्व किया, उसके कॉन्सेप्ट को जाना और आज हम कुछ क्वेश्चन और लेकर आए हुए हैं परसेंटेज को लेकर, परसेंटेज में और देखते हैं कि उनको कैसे हल किया जा सकता है और कितना आसान उनको बनाया जा सकता है। उन तरीकों को जानेंगे जिससे परसेंटेज के क्वेश्चन आसान बन सकते हैं और उनका उपयोग किस तरह से किया जाए ये भी जानेंगे। बच्चे दिया है कि पैंसठ का अस्सी प्रतिशत, सत्तर का प्रतिशत बराबर पचहत्तर का कितना प्रतिशत होगा? ये एक सवाल दिया हुआ है और इसको हल करते हैं बच्चे। तो दिया है कि पैंसठ का अस्सी प्रतिशत, तो आप यहाँ पे इसको लिख सकते हैं पैंसठ का अस्सी परसेंट का मतलब क्या हुआ? का का मतलब गुणा से हुआ, अस्सी परसेंट का मतलब हुआ अस्सी बटे सौ माइनस सत्तर का सत्तर प्रतिशत, सत्तर का मतलब गुणे से और सत्तर प्रतिशत मतलब सत्तर बटे सौ बराबर पचहत्तर का कितना, तो पचहत्तर का मान लेते हैं यक्स प्रतिशत होगा, तो यक्स प्रतिशत बता मतलब क्या हुआ, यक्स बटे सौ हो गया। अब यहां से इसको काट लेते हैं तो बीस चौक को अस्सी और बीस पचे सौ, और ये हो जाएगा एक शून्य से इस शून्य से इस शून्य से ये वाला शून्य दोनों कट जाएगा। ठीक, तो अब हमारे ऊपर रिजल्ट क्या मिल के आ रहा है बच्चे, ये पाँच से कट जाएगा, पाँच एक कम पाँच, तेरह पचे पैंसठ, यानी तेरह चौक को बावन माइनस सात साते उनचास बराबर पचहत्तर गुणे एक्स बटे सौ। इसको भी काट लेते हैं, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौक का सौ, तो ये आ जाएगा बावन में से उनचास चला जाएगा बच्चे, कितना आएगा, तीन आएगा, बराबर तीन एक्स बटे चार। अब इस चार तीन से तीन ये कट जाएगा तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये चार यहाँ चला जाएगा तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चे, चार। यहाँ पे पूछ रहा है कि पचहत्तर का कितना प्रतिशत होगा, तो पचहत्तर का चार प्रतिशत इतने के वैल्यू के बराबर होगा, पैंसठ का माइनस पैंसठ का अस्सी प्रतिशत माइनस सत्तर का सत्तर प्रतिशत। अगर इसको सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी बच्चे, पचहत्तर के चार परसेंट के बराबर आएगी। ठीक, इसका मतलब क्या हुआ, ऑप्शन नंबर एक। इसको डिटेल में अगर आपको जानना है तो पहले इसको हल करना पड़ेगा कि और देखना पड़ेगा कि पचहत्तर का चार प्रतिशत कितना होता है। बच्चे अगर बाई चांस अगर आपको हल करके इसको देखना है तो पहले देख लीजिए कि पचहत्तर का चार परसेंट कितना होगा, तो चार बटे ये सौ हो जाएगा और ये चार एक कम चार, पच्चीस चौका सौ और पच्चीस एक कम पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी पचहत्तर का चार प्रतिशत कितना हुआ? तीन हुआ। इसकी वैल्यू तीन आई है। और अगर इसको सॉल्व करते हैं पैंसठ का अस्सी प्रतिशत माइनस सत्तर का सत्तर प्रतिशत तो उसकी वैल्यू भी तीन आनी चाहिए। ठीक? तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं बच्चे तो देखते हैं कि आ रहा है कि नहीं। हालाँकि आंसर आंसर आ गया हमारा है, लेकिन अगर इसको फिर से जानने के लिए अगर देखा जाए तो हल करके देख लेते हैं कि आता कितना है। तो बच्चे पैंसठ का अस्सी परसेंट कितना हुआ? अस्सी बटे सौ हो गया, माइनस सत्तर का सत्तर प्रतिशत। ये हो जाएगा। इसकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए? हमारे तीन के बराबर आनी चाहिए। क्वेश्चन के हिसाब से यही है ना? तो बीस चौक को अस्सी और बीस पचे सौ, पाँच एकम पाँच, तेरह पचे पैंसठ। ये दो शून्य से दो शून्य ये कट जाएगा बच्चे। तो ये आ जाएगा तेरह चौक को बावन माइनस सात सते उनचास। इसकी वैल्यू कितनी आ गई? बावन में से उनचास चला जाएगा, इसकी वैल्यू कितनी आई? तीन आई। और यहाँ पे भी हमने निकाला पचहत्तर का चार प्रतिशत बराबर कितना आया? तीन। तो इसका मतलब जो हमने क्वेश्चन लगाया है वो क्या किया है? वो सही लगाया है। ऑप्शन नंबर एक। अगर इस टाइप का क्वेश्चन अगर आता है तो आप लोग इस कॉन्सेप्ट को फॉलो करके उस तरीके से लगाएँगे तो आसानी से लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चे। दिया कि यदि किसी कक्षा में पंद्रह लड़के तथा पैंतीस लड़कियाँ हैं तो कक्षा में लड़कों का प्रतिशत कितना होगा? जब किसी कोई कक्षा है और उसमें पंद्रह लड़के तथा पैंतीस लड़कियाँ हैं तो कक्षा में लड़कों का प्रतिशत कितना होता है? यहाँ पे कुल बच्चों की संख्या निकाल लेते हैं बच्चे। कुल बच्चे कितने हो जाएँगे? लड़के और लड़कियाँ दोनों मिला के ना कुल बच्चे होंगे? तो इसका मतलब क्या हुआ? पंद्रह लड़के हैं और पैंतीस लड़कियाँ हैं तो इसका मतलब कुल बच्चे कितने हो गए? टोटल पचास हो जाएँगे। हमारे पास टोटल बच्चे कितने आ गए क्लास में? पचास बच्चे आ गए। कक्षा में लड़कों का प्रतिशत कितना है? तो लड़कों का प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे? टोटल बच्चे के लड़के कितने हैं? पंद्रह। तो लड़कों का प्रतिशत निकालिए पंद्रह बटे पचास, यही ना है? पचास में से पंद्रह बच्चे लड़के हैं तो इनका परसेंट निकालने के लिए क्या करेंगे? पंद्रह बटे पचास गुणे सौ। हमने बताया था कल ना कि जितना लिया जाता है, जितने हिस्से में से लिया जाता है, वही परसेंटेज होता है। तो यानी जो पंद्रह लड़के लिए हैं पचास पे से तो यहाँ से पचास में से हमने पंद्रह लिख दिया है। अब इसी में से पूछ रहा है कितना प्रतिशत होगा तो पचास दूनी सौ, यानी पंद्रह दूनी तीस परसेंट। तीस परसेंट लड़के हैं टोटल। टोटल बच्चों का जो बच्चे क्लास में हैं, इसे उसमें से पंद्रह लड़कों का प्रतिशत कितना आया है? वो तीस प्रतिशत के बराबर आया है। ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर देखिए, और नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं बच्चे।
दिया है किसी संख्या का 35 प्रतिशत प्राप्त करने के लिए उस संख्या को कितने से गुणा करना होगा। अब दिया है बच्चे कि अगर किसी संख्या का 35 प्रतिशत प्राप्त करने के लिए, अब जो भी प्रतिशत प्राप्त करने के लिए अगर दिया गया है तो उसको क्या करेंगे, हम फ्रैक्शन में परिवर्तित कर लेंगे तो पता चल जाएगा कि वह कितना उस संख्या से गुणा करना होगा बच्चे। तो अब दिया है कि 35 प्रतिशत, तो 35 प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, अगर मान लेते हैं यक्स का, वो अगर कोई संख्या यक्स है उसमें से 35 प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, पैंतीस बटे सौ, यही ना, इससे गुणा करना है तो वही पूछ रहा है कि उसका रिजल्ट क्या आएगा। तो ये बच्चे कट जाएगा पाँच साते पैंतीस, पाँच बीच में बीस में सौ, यानी x में सात बटे बीस से अगर गुणा कर दें तो वह हमें रिजल्ट प्राप्त हो जाएगा। किसी संख्या का 35 परसेंट प्राप्त करने के लिए उस संख्या को कितना से गुणा करना हो, तो यहाँ 35 परसेंट दिया हुआ है, 35 परसेंट की जगह अगर आप लिखेंगे सात बटे बीस तो भी उसकी वैल्यू कितने बराबर होगी, 35 परसेंट के बराबर होगी। बस यहाँ पे यही चीज पूछ रहा है कि 35 परसेंट की वैल्यू कितनी आएगी फ्रैक्शन में, सात बटे बीस, अल्टरनेट वैल्यू पूछ रहा है ना, दूसरी वैल्यू क्या हो सकती है, ठीक। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन नंबर सी, सात बटे बीस। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चे। दिया है कि यदि राम के पास श्याम से 25 प्रतिशत अधिक रुपए हैं तो श्याम के पास राम से कितना प्रतिशत कम रुपए हैं बच्चे। अगर आप यहाँ पे देखें कि अगर मान लेते हैं कि अगर हम कहें कि राम के पास, राम के पास और एक श्याम है, एक श्याम है, राम के पास दस रुपए हैं, श्याम के पास बीस रुपए हैं, ठीक। तो अगर सामान्य रूप में पूछ दिया जाए कि राम क्या, राम के पास श्याम से कितने रुपए कम हैं, तो आप बता सकते हैं कि श्याम के पास बीस रुपए हैं, इसके पास दस रुपए हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, इन दोनों का डिफरेंस कितना है, दस रुपए। तो राम के पास कितने पैसे कम है, दस रुपए कम है। अगर बात कह दी जाए कि राम श्याम के पास राम से कितने अधिक हैं, तो यहाँ पे आप बता सकते हैं कि दस अधिक है, श्याम के पास अधिक है और राम के पास दस दस रुपए कम है। यहाँ से चीजें एक समझ में आ गई। अब अगर इनको परसेंटेज में अगर बच्चे बात बतानी हो चीजें तो इसका सिस्टम अलग हो जाता है। तो अगर परसेंटेज में अगर चीजें देखी जाए तो अगर ये कहा जाए कि, कि राम के पास श्याम से कितना कम है, तो इसका मतलब क्या हुआ, दस कम है, कितने से कम है, बीस से कम है, यही ना है, बीस रुपए से कम है ना, इसके पास बीस रुपए है, इससे कम है, और इसका प्रतिशत निकालना हो तो बटकुड़े सौ, यानी दस दूनी बीस, ये हो जाएगा पचास, पचास परसेंट इसके पास कम है।
श्याम से राम के पास 50 परसेंट कम है। भाई चूँकि यहाँ पे बीस रुपए है, यहाँ पे दस रुपए तो यहाँ पे साफ़ दिख रहा है कि इससे पचास परसेंट कम है, क्योंकि बीस का पचास परसेंट कितना होता है? दस होता है। अब यहाँ पे ये चीजें आ गई। अगर ये कह दिया जाए कि राम के पास श्याम से कितना परसेंट अधिक है, कितना परसेंट अधिक है, तो राम के पास आ, श्याम के पास राम से कितना परसेंट अधिक है, श्याम के पास राम से कितना परसेंट अधिक है, तो ये बच्चे हो जाएगा, यह दस अधिक है, किससे पूछ रहा है? दस राम से पूछ रहा है, तो गुणे सौ हो जाएगा बच्चे। तो दस से दस बराबर कितना हुआ? सौ परसेंट। यही ना हो गया। यानी भाई राम के पास दस रुपए है और श्याम के पास बीस रुपए है, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो दस अधिक है इससे, तो दस का वैल्यू कितना होगी? हंड्रेड परसेंट। दस यही ना आएगा, दस की वैल्यू हंड्रेड परसेंट कितनी होगी? दस होगी। तो दस अधिक है तो इसका मतलब कितना आया? हंड्रेड परसेंट आ गया। यहाँ से चीजें। अब आते हैं क्वेश्चन पे बच्चे, कि क्वेश्चन हम देख रहे हैं कि क्वेश्चन क्या है। ये तो मान ली समझाने वाली चीज है। कह रहा है कि राम के पास श्याम से 25 परसेंट रुपए, पच्चीस परसेंट अधिक रुपए हैं। अब मान लेते हैं कि ये राम है और एक श्याम है। अब राम के पास श्याम से 25 परसेंट अधिक है, तो मान लेते हैं श्याम के पास सौ रुपए रहे होंगे और इनके पास 25 परसेंट अधिक है, तो इसका मतलब क्या हुआ? एक सौ पच्चीस रुपए रहे होंगे। भाई पहले सौ रुपए तो सौ का पच्चीस परसेंट कितना हुआ? पच्चीस हुआ, तो इसके पास कितना हो गया? एक सौ पच्चीस रुपए हुआ। तो कह रहा है तो श्याम के पास राम से कितना प्रतिशत कम रुपए हैं, तो कितना कम है भैया? पच्चीस रुपए कम है ना, ये कितना कम है? पच्चीस रुपए कम है, ठीक। तो श्याम के पास राम से कितना प्रतिशत कम रुपए हैं, तो यानी पच्चीस ये हुआ, किससे पूछ रहा है? राम से। किस कितना हुआ? एक सौ पच्चीस, ठीक, गुणे सौ। जिससे पूछ रहा है उसको बच्चे नीचे लिख लेंगे, ठीक। राम से पूछ रहा है तो राम का नीचे लिखेंगे, अगर श्याम से पूछता तो श्याम को नीचे लिखते। तो इसका मतलब यहाँ पे कितना आ जाएगा? पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस चौका पच्चीस पाँचे एक सौ पच्चीस, पाँच बीस में सौ, यानी बीस परसेंट ये क्या है? कम है, बीस परसेंट कम है, ऑप्शन नंबर सी। एक तो ये हुआ बेसिक तरीका बच्चे, ये हुआ इसका बेसिक तरीका। और एक होता है थोड़ा अलग टाइप का, इसको लगा सकते हैं तरीके से। देखिए अब जैसे दिया हुआ है कि 25 परसेंट अधिक रुपए हैं तो 25 परसेंट की वैल्यू बच्चे क्या होती है? अगर आप याद करें तो 25 परसेंट की वैल्यू क्या होगी? एक बटे चार होगी ना? आप लिख सकते हैं ना पच्चीस बटे सौ। पच्चीस बटे सौ बराबर क्या हुआ? एक बटे चार। वही चीज़ हमने लिखा है यहाँ पे। ठीक? अगर आप देखें बच्चे तो एक बटे चार, वह कह रहा है एक अधिक है। एक अधिक है तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक वाला अधिक है, ये बच्चे हो जाएगा आपका पाँच बटे चार। यही ना हो गया। पाँच बटे चार हो गया। और पूछ रहा है राम और श्याम, यहाँ पे राम मान लीजिए लिख देते हैं और एक यहाँ श्याम लिख देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ये पाँच हो जाएगा और ये चार हो जाएगा। अब पूछ रहा है श्याम के पास राम से कितना प्रतिशत कम रुपए हैं? एक रुपए कम है, कितने से? पाँच से, गुड़े सौ। ये आ जाएगा बीस, यानी बीस परसेंट। बीस पच्चीस सौ, बीस परसेंट। डायरेक्टली आप यहाँ से हल कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ें लिखने की भी बच्चे ज़रूरत नहीं है। जब थोड़ा सा प्रैक्टिस में आ जाएँगे तो 25 परसेंट को आप क्या लिख सकते हैं? एक बटे चार। अधिक कह रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ? पाँच। तो इसको आप लिख सकते हैं, एक बटे चार को निरस्त करेगा, एक ब, एक बटे पाँच निरस्त करेगा। एक बटे चार को नौ निरस्त करता है, एक बटे पाँच। अधिक की बात की जा रही है। एक बढ़ा दीजिए उसमें। जब कम की बात की जाएगी तो एक कम कर दीजिएगा। अगर एक बटे चार पच्चीस परसेंट है तो एक बटे चार अगर है, आ रहा है तो उसकी वैल्यू एक बटे तीन हो जाएगी। एक कम कर दीजिएगा। तो जैसे यहाँ पे पच्चीस परसेंट अधिक कह रहा है तो पच्चीस परसेंट का मतलब क्या लिख सकते हैं? एक बटे चार इसको निरस्त करेगा एक बटे पाँच और गुड़े सौ और डायरेक्टली आ जाएगा बीस परसेंट। यहीं से डायरेक्टली आप आंसर कर सकते हैं। इतना छोटे में आप लगा सकते हैं इसको। वो तो रहा कॉन्सेप्ट में बताने का तरीका। और जैसे इस तरह से आप हल करेंगे तो ये बहुत आसानी से हल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चे। दिया यदि ए बी से 10 परसेंट कम है तो बी ए से कितना प्रतिशत अधिक है? तो 10 परसेंट कम है तो 10 परसेंट को आप लिख सकते हैं बच्चे। यहाँ पे लिख सकते हैं ना 10 परसेंट का वो लिख सकते हैं आप एक बटा दस। और कम है तो इसका मतलब क्या हुआ? एक बटा नौ कर दीजिए। एक बटा नौ कर दीजिए, कम कह रहा है तो। एक कम कर दीजिए इसको, एक वाले से एक कम कर दीजिए। यही ना है। और नहीं तो आप कॉन्सेप्ट में जाएँगे तो बच्चे यही देखेंगे ना कि एक बटा दस है तो क्या है? यदि ए है और बी है, यदि ए बी से दस परसेंट कम है तो इसका मतलब क्या ये दस है तो ये नौ हो गया। वही चीज तो हम लिखे हैं, एक बटे नौ। यहाँ पे वह कह रहा है कि बी ए से कितना कम का प्रतिशत अधिक है, ए से पूछ रहा है, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे? एक अधिक है तो एक बटा नौ गुणे सौ, एक बटा नौ गुणे सौ लिखेंगे। वही चीज़ हम यहाँ पे डायरेक्टली आपका लिख दिए हैं, एक बटा नौ गुणे सौ डायरेक्टली। आप यहाँ पे ये चीज़ लिखेंगे, हम वहाँ पे डायरेक्टली लिख दिए हैं। तो ये आसान तरीका आपका बन जाता है। यहाँ से क्या आ जाएगा बच्चे, नौ से भाग देंगे तो ग्यारह नौ निन्यानवे सही, एक सही, ग्यारह सही, एक बटे नौ परसेंट। और यहाँ से भी चीज़ें देखिए तो ग्यारह सही, एक बटे नौ परसेंट। और बेसिक में जाएँगे तो उस तरह से वो सारी चीज़ों को आपको लिखना पड़ेगा। अब यहाँ से क्या है, आपकी चीज़ें आसान है। जैसे जब भी कहता है कि अगर परसेंट कम की बात कह रहा है तो उतना अंश वाले से घटा दीजिए। अगर अंश में एक है तो हर में, हर से एक घटा दीजिए। अगर अंश में दो है तो दो घटा दीजिए, तीन है तो तीन घटा दीजिए। जो भी वैल्यू अगर कम की बात कह रहा है, जब अधिक की बात कर रहा है तो बच्चे उतना जोड़ दीजिए। बात समझ में आई? नेक्स्ट क्वेश्चन पे बच्चे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। इसमें क्या था? ऑप्शन नंबर सी था ना। यदि राम के पास श्याम से 25 प्रतिशत अधिक रुपए हैं तो श्याम के पास राम से कितना प्रतिशत कम? ये तो हो गया था क्वेश्चन। एक क्वेश्चन ये है बच्चे कि यदि ए का वेतन बी के वेतन से 20 प्रतिशत कम हो तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत अधिक होगा? तो भाई सीधी सी बात है 20 परसेंट फिर कह रहा है, कम करने की बात कह रहा है। यहाँ पे क्या बात आ रही है? कम करने की बात आ रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 20 परसेंट को आप बच्चे क्या लिख सकते हैं? एक बटे पाँच लिख सकते हैं ना? 20 परसेंट को आप एक बटे पाँच लिख सकते हैं ना? भाई बीस बटे सौ लिखेंगे तो बीस एक कम बीस पचे सौ, यही होगा। बीस बटे सौ लिखेंगे ना बीस परसेंट को तो बीस एक कम बीस पाँच सौ, यहाँ पे एक बटे पाँच, वही चीज हमने यहाँ पे लिखी है बच्चे, ठीक। तो अगर आप देखेंगे तो बीस परसेंट को हमने लिखा एक बटे पाँच, कम हो तो कम हो का मतलब क्या है कि एक बटा चार, एक घटा दीजिए, इसका मतलब क्या हुआ एक बटे चार, यहाँ पे लिख सकते हैं एक बटे चार। तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत अधिक होगा? तो एक बटे चार गुणे सौ, ये आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस परसेंट अधिक होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगर बेस में जाएँगे तो उस तरह से आपको एक्स तरीके से लगाना पड़ेगा। अगर आप लगा के देखें, यदि दिया है कि ए और बी अगर दिए हैं, कह रहा है कि ए का वेतन बी के वेतन से 20 परसेंट कम है, अगर इसका वेतन क्या है सौ रुपये है, तो इसका वेतन बच्चे अस्सी होगा ना। बीस परसेंट का मतलब क्या हुआ, बीस हुआ सौ का, बीस परसेंट कम है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका वेतन अस्सी रहा होगा।
तो बी का वेतन ए के वेतन से कितना प्रतिशत अधिक है? तो बी का वेतन कितना अधिक है? बीस अधिक है, यही ना है? तो ये हो जाएगा बीस। और पूछ रहा है ए के वेतन से कितना अधिक है, तो ये बच्चे कितना हो जाएगा? अस्सी। ए से पूछ रहा है ना, अस्सी अधिक है, अस्सी है ना इसका बेस, भाई इसके पास अस्सी है, इसी से पूछ रहा है कितना अधिक है, इसका क्या हो जाएगा? गुणे सौ, यानी बीस चौक को अस्सी और चार पच्चीस में सौ। यहाँ से भी चीजें आ गई। ये आपका बेसिक है चीजें बच्चे, ये क्या है आपका बेसिक है। और यहाँ से आपका क्या है, स्मार्ट तरीके से आप जल्दी से इसको हल कर सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं बच्चे। दिया है कि चीनी के मूल्य में 20 प्रतिशत की वृद्धि होने पर खर्च में कितने प्रतिशत की कटौती की जाए ताकि चीनी चीनी पर होने वाला व्यय अपरिवर्तित रहे। दुकानदार के पास आप गए चीनी खरीदने के लिए, आप चीनी खरीदे और आप सोच रहे हैं कि भाई हमको सौ रुपये में उतनी चीनी मिल जाए, पता चला कि वह कुछ परसेंट बढ़ा दिया और आपके पास उतना ही बजट है, तो आप सोचेंगे भाई कुछ कम करके उतने से खरीद लें। तो वही चीज़ें आपसे ये पूछ रहा है बच्चे कि चीनी के मूल्य में 20 परसेंट की वृद्धि होने पर सेम कॉन्सेप्ट लगेगा, कुछ नहीं करना है, सेम कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। यहाँ पे 20 परसेंट का मतलब क्या हुआ, वृद्धि होने का मतलब आप 20 परसेंट को लिख सकते हैं बच्चे, एक बट्टे पांच लिख सकते हैं ना। वृद्धि होने की बात कह रहा है, वृद्धि होने की बात कह रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, एक बटा छह हो गया। भाई एक जोड़ दीजिए इसमें, एक बटा छह हो जाएगा। अब क्या है, व्यय में परिवर्तन न हो, गुणे सौ कर दीजिए इसी से, ये आ जाएगा कितना, सोलह सही सोलह छक्का छियानवे, चार बटे छः, ये दो दूनी चार, दो तिहाई छः, यानी कितना आ गया सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। सोलह सही दो बटे तीन परसेंट की अगर कमी कर दे तो क्या हो जाएगा, उसका खर्च अपरिवर्तित रहेगा। ऑप्शन नंबर सी। अगर आप आ, बेसिक में जाते हैं बच्चे, इस सवाल को देखते हैं तो इसका बेसिक क्या बनता है, जैसे हम मान लेते हैं बच्चे कि एक आदमी है, वह दस रुपए किलो के हिसाब से दस किलो चीनी खरीदता है। दस रुपए किलो के हिसाब से दस किलो चीनी खरीदता है तो उसको कितना रुपए देना होगा, सौ रुपए देना होगा। यही चीज है ना। हम मान लेते हैं कि दस गुणे दस बराबर सौ, दस रुपए किलो चीनी के हिसाब से दस किलो चीनी खरीद रहा है तो उसको सौ रुपए देना पड़ रहा है। अब कह रहा है कि अब यहाँ पे एक चीज और आपको हम बताना चाहेंगे बच्चे कि दस पर दस का दस परसेंट कितना होगा, दस का दस परसेंट कितना होगा? जैसे हम इसको शॉर्ट चीज़ों को लिखेंगे तो दस का दस परसेंट बराबर कितना होगा? एक होगा ना, क्योंकि देखिए दस का दस परसेंट यही ना हुआ, दस एक बार दस दहा में सौ और ये हो जाएगा ये, इसका मतलब क्या हुआ? एक। वही चीज़ हम लिखे हैं, दस का दस परसेंट कितना होगा बच्चे? एक होगा। जब और दस का बीस परसेंट कितना होगा बच्चे? दो होगा। दस का तीस परसेंट कितना होगा? तीन होगा। दस का चालीस परसेंट चार होगा। पैंतालीस परसेंट चार दशमलव पाँच होगा। यही चीज होगा ना। अब यहाँ पे आप देखिए सवाल बनता है कैसे है कि दस गुणे दस बराबर सौ, वह बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है दाम में, तो इसका मतलब क्या हुआ? दस की जगह बारह हो गया, यही ना हो गया। बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है तो इसका मतलब क्या हुआ? दो रुपए बढ़ गया उसका। दस का बीस परसेंट कितना हो गया? दो हो गया, तो ये दस दो बारह हो गया। अब क्या हो रहा है? पता नहीं है कितना खरीदना है उसको, ये पता नहीं है कि कितना खरीदना है, और उसको पूरा वेतन देना कितना धन, सौ रुपए ही देना है बच्चे। ये एक चीज क्या कर रहा है कि ये अपरिवर्तित न रहे, ये जो भाग है जितना आप पैसा लिए हैं वो पैसा आपका अपरिवर्तित रहे, वह उतना ही पड़ा रहे। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ये सौ रुपए आपका यूँ ही पड़ा रहेगा, ऐसे यह परिवर्तित नहीं होगा। ये परिवर्तित क्या होगी? मात्रा परिवर्तित होगी। इसको हमने क्या मान लिया? एक्स मान लिया। अब यहाँ से बच्चे एक्स की वैल्यू आप निकाल सकते हैं सौ बटे बारह, तो आप देखेंगे तो चला जाएगा, कितना आएगा? बारह अठे छियानवे, फिर कितना बचा? चार शेष बचा, तो बारह तिहाई छत्तीस, बारह तिहाई छत्तीस, डॉट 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 ही चला जाएगा, ठीक, ये चला जाएगा। अब हमारा कितना आया? आठ दशमलव तीन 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 आ गया। अब बच्चे x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी? X की वैल्यू आठ दशमलव तीन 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 आ गई। अब ये कितना है, चूंकि यहाँ पे दस था, अब ये घट के कितना चलाया है? आठ दशमलव तीन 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 चलाया। तो इसको बच्चे दस से आप घटा देंगे तो पता चल जाएगा कि कितना कम हुआ है। ये यहाँ पे देखिए तो ये हो जाएगा आपका सात हो जाएगा, ये हो जाएगा छः हो जाएगा, छः हो जाएगा, और ये क्या आएगा? एक आएगा। दस में से नौ में से आठ जाए एक आएगा। आपका वैल्यू कितनी आ रही है? एक दशमलव छः छः सात आ रही है। और एक दशमलव छः छः सात का मतलब क्या हुआ? एक तो आपका पूर्ण है, तो ये क्या है? टोटल दस परसेंट बता रहा है बच्चे। एक क्या है? मैंने बताया था ना दस का दस परसेंट कितना होता है? एक होता है। ये तो खुद ही ऑलरेडी दस परसेंट हो गया। अब ये छः दशमलव छः छः है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि दशमलव छः की वैल्यू कितनी हो गई? छः परसेंट हो गई। दशमलव छः की वैल्यू कितनी हो गई? छः परसेंट हो गई। तो इसका मतलब क्या हुआ? ये छः सात का मतलब क्या हुआ? दो बटे तीन। छः सात का मतलब क्या हुआ? दो बटे तीन, क्योंकि दो बटे तीन में जब भी भाग देते हैं, आ, दो बटे तीन को आपस में काटते हैं तो बच्चे क्या आता है?
दशमलव छः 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 सात सात बढ़ता रहता है ना, सेम वैल्यू आती है, तो इसको आप लिख सकते हैं दशमलव छः सात लिख सकते हैं। इसको क्या लिख सकते हैं? दशमलव छः सात लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप देखिए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा? सोलह सही दो बटा तीन यहाँ से भी आ जा रहा है बच्चे, क्योंकि एक तो हमारा दस है, दशमलव छः, दस छः सोलह, और इसकी वैल्यू हमने क्या बताई है? दशमलव छः सात की वैल्यू क्या आएगी? दो बटे सात। तो इसका मतलब क्या? दो बटे तीन। तो इसका मतलब क्या आया? सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। ठीक? ये थोड़ा सा जटिल चीज़ें हो जाती हैं, आसान ये भी है, जैसे आप प्रैक्टिस करते जाएँगे वो चीज़ें आसान होती जाएँगी। हाँ जैसे हमको थोड़ा सा याद है इन सारी चीज़ों को, और आप जैसे जैसे प्रैक्टिस करेंगे वो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएँगी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़ते हैं बच्चे। दाल के मूल्य में 25 परसेंट की कमी होने पर खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि की जाए ताकि दाल पर होने वाला व्यय अपरिवर्तित रहे? तो 25 परसेंट की कमी होने पर, तो कमी का मतलब सीधे है कि आप एक माइनस कर दीजिएगा उसमें से, एक या जो भी वैल्यू आए। यहाँ पे आप देखिए तो बच्चे 25 परसेंट को आप लिख सकते हैं एक बटे चार। अब कमी की बात कह रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, एक बटा तीन हो गया। अब गुणे सौ कर देना है बच्चे, यहाँ से यह आ जाएगा तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट। बस इतना सवाल करना है, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट, ऑप्शन नंबर ए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं बच्चे। दिया है दाल के मूल्य में 25 प्रतिशत की वृद्धि होने पर खर्च में कितने प्रतिशत की कमी की जाए ताकि दाल पर होने वाला व्यय अपरिवर्तित रहे। यहाँ 25 परसेंट की वृद्धि की बात की जा रही है बच्चे। यहाँ जब 25 परसेंट की वृद्धि की बात की जाए तो बच्चे आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, 25 परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक बटे चार, और वृद्धि का मतलब क्या हुआ, एक बटे पाँच, आप एक ऐड कर दीजिए उसमें, एक बटे पाँच हो जाएगा। अब क्या करना है, गुणे सौ कर देना है, ये आ जाएगा बीस, बीस परसेंट की यहाँ पे क्या करना है, कमी करना है, बीस परसेंट की कमी करना, ऑप्शन नंबर डी। ठीक, बस इतना सा सवाल है, इतना छोटा। कॉन्सेप्ट में जाएँगे थोड़ा सा बड़ा होगा बस, और कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप देखें तो कॉन्सेप्ट में अगर आप देखना चाहते हैं बच्चे तो दस गुणे दस बराबर सौ, यहाँ पे पच्चीस परसेंट की वृद्धि कर रहा है तो कितना हो गया, बारह दशमलव पाँच हो गया, गुणे एक्स बराबर कितना हुआ, सौ के, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, सौ बटे बारह दशमलव पाँच। अब दशमलव हटाना है तो बच्चे गुड़े दस कर दिया जाए ऊपर, ये हट जाएगा अपने से, ये हो जाएगा पच्चीस चौका सौ और पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस और ये आ जाएगा पाँच दूनी दस, यानी कितना आ जाएगा एक्स की एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी आठ, और आठ पहले कितना है दस है और इस समय कितना है आठ, यानी कितना कम है दो, और दो की वैल्यू कितनी होती है बच्चे बीस परसेंट होती है। दो की वैल्यू कितनी होती है बीस परसेंट, दस के हिसाब से। यहाँ पे चूंकि दस गुणे दस बराबर सौ हमने किया है तो दो की वैल्यू कितनी आएगी बीस परसेंट आएगी, यानी यहाँ से भी चीज़ें आ गई और यहाँ से भी चीज़ें आ गई। अब चूंकि इस तरह से जल्दी लग जाता है सवाल, इस तरह से थोड़ा सा कठिनाई से और देर में लगेगा। ठीक, <clears throat> next question पे बढ़ते हैं बच्चे। क्वेश्चन समाप्त हो गए हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग टाइप के क्वेश्चंस को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।